हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। This is Abhishek sir here. तो आज मैंने जो वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि ये उन बच्चों के लिए जिन्होंने अभी भी स्टडी स्टार्ट नहीं की है। अगर आपको अभी भी लग रहा है कि आपको Physics में फिफ्टी सिक्सटी प्लस नहीं आ सकता तो आ, अभी भी आप ट्रस्ट करो, अभी भी आपको आ सकता है। एटलीस्ट अगर आप सिक्स चैप्टर्स करके भी जाते हो Physics से, कोई भी सिक्स चैप्टर उठा लो तो भी आपका थर्टी फाइव मार्क्स का थर्टी फाइव मार्क का प्रिपरेशन हो जाएगा। वाई? Because जो आपका वेटेज है वो ऑलरेडी विथ ऑप्शन 98 मार्क का है। तो अगर आप 16 चैप्टर में से 98 मार्क का टोटल प्रिपरेशन कर रहे हो तो इसका मतलब क्या, आप कोई भी 6 चैप्टर भी उठा लोगे ना तो भी करके 24 या 30, 30 मार्क तक इजीली टच हो जाता है, 30 से 34 मार्क विथ ऑप्शन। तो उससे आपका हो क्या जाएगा, इससे ये हो जाएगा कि आप वो क्वेश्चन तो उतने कर लोगे और फिर आप जैसे कि कुछ चैप्टर नहीं भी करके जा पा रहे हो, आपको लग रहा है डिफिकल्टी है, तो उसके लिए मैंने एक और सोल्यूशन निकाला है। और ये एनालाइज मैंने प्रीवियस फाइव टू सिक्स ईयर के पेपर्स को गो थ्रू करके तब मैंने किया है कि हम जब बोर्ड का पेपर उठाते, अगर वो बोर्ड का पेपर आता है सेवेंटी मार्क का विथ ऑप्शन नाइन्टी एट मार्क का, तो उसमें डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं ना डायग्राम रिलेटेड क्वेश्चन होते ही है, जिसमें जो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन होते हैं तो उसको आप टैकल कर लेते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं बोलता हूँ, एक बहुत फेमस क्वेश्चन है जिसको बोलते हैं black body, perfectly black body, जो कि आपके केटीजी चैप्टर का आता है। तो ये दो मार्क का स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन होता है, तो आप वहाँ तो दो मार्क का बना लेते हो, ठीक है। वैसे ही इनडायरेक्ट एक क्वेश्चन आता है सेमीकंडक्टर में से, हर साल आता ही आता है, जैसे फुल वेव रेक्टिफायर हो गया या हाफ वेव रेक्टिफायर हो गया, एक्सप्लेन विथ नीट डायग्राम, ठीक है। तो उसमें आप फुल वेव का जब डायग्राम बनाते हो रेक्टिफायर का तो आपको एक मार्क मिल जाता है, उसके जब वेव फॉर्म बनाते हो उसमें हाफ मार्क आपको मिल जाता है। तो तीन मार्क का डेरिवेशन है, अगर आपने तीन मार्क का थ्योरी क्वेश्चन था जिसमें डेढ़ मार्क आपके सिर्फ डायग्राम के हो गए, बाकी डेढ़ मार्क आपको एक्सप्लेनेशन। अगर आपको नहीं जमना एक्सप्लेनेशन मत लिखो, लेकिन डेढ़ मार्क तो ये तो मिल जाएगा। वैसे ही कुछ डायग्राम है, जैसे मैं वर्टिकल सर्कुलर मोशन की बात कर लूँ, अगर रोटेशन डायनामिक्स में वर्टिकल सर्कुलर मोशन का जो क्वेश्चन आता है V equals to R G phi R G under root वाले जो क्वेश्चन है, उसका जो डायग्राम है वो डायग्राम भी हाफ मार्क का होता है। या तो उसी चैप्टर का एक और एग्जाम्पल ले लो जो कि है आपका बैंकिंग ऑफ रोड का। जब आप बैंकिंग ऑफ रोड का बना करते हो, एक्सप्रेशन करते हो, तो वहाँ पे आपको डायग्राम भी बनाना होता है। वो डायग्राम भी आपको एक मार्क का या आ, कोई कोई एग्जाम में वो हाफ हाफ मार्क का एग्जाम ने पूछा है। वैसे ही एक चीज़ और है, वैसे ही आ, इसका ही आप ले लो डेरिवेशन का कि जब भी आप ब्लैक बॉडी रेडिएशन का कर रहे हो, जो किरचॉफ लॉ का दिखाते हो, वहाँ पे भी एक हाफ मार्क का डायग्राम पूछ देते हैं कभी कभी। हाफ लॉ का मतलब डायग्राम इनडायरेक्टली रहता ही है। सिंपल पेंडुलम ले लो, कोनिकल पेंडुलम ले लो, ऐसे भी क्वेश्चन डेरिवेशन में जिसको आपका डेरिवेशन नहीं आ रहा है, अगर आप T equal to two pi L by G भी लिख के आ रहे हो तो भी आपको हाफ मार्क मिल जाएगा, अगर अपने पेपर में कुछ भी नहीं लिखा है और आपने इसका सिंपल पेंडुलम के डायग्राम बना दिए तो भी आपको हाफ मार्क मिल जाएगा विथ नोटेशन। याद रखना, लेकिन डायग्राम पेंसिल से बनाना है हर बार।
दूसरा और एक चैप्टर मैं ईजी बता दे रहा हूँ कि ये है करंट इलेक्ट्रिसिटी, जिसमें कि कुछ भी चैप्टर इस बार कुछ भी टॉपिक रिड्यूस नहीं किया गया है जो महाराष्ट्र सिलेबस में डाला है। तो करंट इलेक्ट्रिसिटी का कोई भी टॉपिक रिड्यूस नहीं है, उसके जितने डायग्राम्स है वो प्रैक्टिकल में भी आपको हेल्पफुल है और थ्योरी में भी। मतलब केल्विन्स मेथड हो गया, मीटर ब्रिज हो गया, पोटेंशियोमीटर वाला हो गया, वन ऑन टू या इंटरनल रेजिस्टेंस सेल हो गया, इसमें से कुछ भी एक डायग्राम का जो अगर रिलेटेड क्वेश्चन आता ही है आपके। फेमस ये है केल्विन्स मेथड और मीटर ब्रिज वाले, तो ये क्वेश्चन आते आते तीन मार्क के लिए। तो उसमें भी इनके डायग्राम पे आपको एक मार्क, कभी कभी वन एंड हाफ मार्क रहते हैं। तो मैं यही बोल रहा हूँ कि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं ना वो पेपर में पूरे मिला के नौ से दस मार्क का डायग्राम रिलेटेड रहता ही क्वेश्चन है। मतलब आपको थ्योरी नहीं आ रही है, अगर आपको पता चल गया कि इस चैप्टर का ये डेरिवेशन है, लेकिन इसका डायग्राम मेरे को पता है, इसमें डायग्राम ज़रूरी होता है, वो डायग्राम आपने बना के अगर छोड़ दिया तो भी आपको हाफ मार्क, एक मार्क बोर्ड के रूल के हिसाब से मिलेगा ही मिलेगा। तो मतलब अगर सोच लो स्टूडेंट्स, अगर आपने कोई भी चैप्टर नहीं करा पूरे साल, मैं एक और वीडियो बनाने वाला हूँ जो कि डेफिनेशन वन सेंटेंस और लॉ पे है, वो एक ही साथ में बनाने वाला, डेफिनेशन उसमें लॉ रहेंगे, ठीक है। उसका भी कुछ ऐसे ही फंडा है, वो मैं आपको नेक्स्ट, अगर आप ये वीडियो में अपलोड कर दे रहा हूँ आज, आपको जैसे ही इस पर अच्छा लगे प्लीज़ रिस्पॉन्स कर देना, आप लाइक कर देना, मेरा, मेरे चैनल को भी ग्रो करने के लिए इसको ये मिलेगा, मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा, मैं और वीडियो भी ऐसे लाते रहूँगा। मैं आप अगर आज रिप्लाई में देख रहा हूँ ट्वेंटी फोर आवर्स का, नहीं तो मैं फिर कल वो रिप्लाई, कल रिप्लाई के हिसाब से मैं देख लूँगा, मैं फिर वो वीडियो अपलोड कर दूँगा, ठीक है। मैंने वो भी बना के रख लिया है। तो इसका मेरा पर्पस ही ये था कि एक बार आप देख लो, मैंने वो चैप्टर वाइज मैंने यहाँ पे लिख दिया है कौन से पेज पे है और कौन से कौन सा फिगर आपको करना है, वो सब मैंने यहाँ पे लिख दिया है। आप गो थ्रू कर लेना, आपको पता चल जाएगा। और आपने अगर नई स्टडी चालू की तो अभी से आप चालू कर लो, ये आपको बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो आप दिमाग लगाओ खाली बस कि अगर सेवेंटी मार्क का पेपर आया जिसमें टेन मार्क का आपको एम सी क्यूज़ है, अच्छे से कर लिया आपने सारे चैप्टर के, तो एट मार्क के वन सेंटेंस है, टोटल एटीन हो गए, आपने सारे डायग्राम रिलेटेड यहाँ से कर लिए तो आपको डायग्राम के एट टू टेन मार्क मिल जाएंगे, मतलब आपका स्कोर हो गया ट्वेंटी एट। वैसे ही आप, मैं आपको फिर कल या परसों ये डिपेंड वीडियो के रिस्पॉन्स के हिसाब से मैं वो वीडियो आपको बना के देने वाला हूँ। वन सेंटेंस और लॉ है, उसमें भी indirectly directly ten to twelve marks आते ही आते हैं, उसकी भी मैं लिस्ट दे देने वाला हूँ आपको, ठीक है। तो वो कितना हो गया थर्टी, मतलब थर्टी एट हो गया। तो सोचो अगर आपने कोई भी चैप्टर अब नहीं करके जा रहे हो, बस उसके वन सेंटेंस करके जा रहे हो, वन एम सी क्यूज करके जा रहे हो या डायग्राम करके जा रहे हो या वन मार्क के क्वेश्चन का, तो भी आपको थर्टी एट मार्क्स मिल सकते हैं बोर्ड में, थर्टी एट। अच्छे तरीके से मोटिवेट हो जाओ, अभी से स्टडी चालू करो, ठीक है। होप आपको वीडियो पसंद आई हो। ऑल द बेस्ट. प्लीज़ मेरे वीडियो को रिस्पॉन्स ज़्यादा दीजिए, कमेंट कीजिए, बताइए कैसा लगा आपको ये वीडियो, और आपको और वीडियो चाहिए तो उसके लिए आप बोल दीजिए, ठीक है। Thank you, all the best, keep studying.